कोदवाली द्यात के अंतरगत लड़की के पिता ने अपनी पुत्री को भगाली ज pseudo लगाया वहीं लड़की की पिता मनुज कस्यप निवासी खजुर्गया कोदवाली द्यात में बताया वह सीतापूर मी आदरस नगर में रहते थे अब अपने गाओं पर रहते हैं था सीतापूर नगर पालका में चपरासी की पद बर कारिवत हैं उनकी पुत्री चांदी उम्रे 16 वर्स आरेकन्या इस्कूल में कच्छनोवी की छात्रा है उनर बताया मेरे मोबाइल पर अमरे जवरा फोन कर धंकाया जा रहा है तो था मुझे परिसान कर मेरे परिवार को जान से मानने की धंकी दी जाती है वही मेरी लड़की सोच के लिए घर से बाहर गई थी तब ही महंद्र निवासी काशी रामकालोनी तथा आमरेस दोनों मिलकर बहला फसला कर कही भगा ले गए हैं तथा मुझे फोन पर धंकी भी दे रहे हैं जिसकी सूशना पोत्वाली दिहात को दे दी है मगर अभी तक मेरी लड़की का कुछ पता नहीं चला और मामली की जाँच पुलिस द्वाराग की जा रही है कि द्वाली का में तो तुम कहा है तो हमने का नगरभालिका में हमाज़ी लगाने में दे गये हैं वहां से हमारे क्या हुआ उसने का लड़की गायब हुगई यहां तो हम वहां से भागे सिधे घर आये घराके चंगल बंगल अर जगा टुदा उसको मगर जो है वो नहीं मिली नहीं जब मिली तो हम अहीं दर्ग्याराई से वे जाओगा तब जाके जो है अतना दिमाग्त इंसन्य में था तो कुछ समझ मी नहीं पाए तो जाके अपायार मथली के तन लिकुआ के पुतवाली में धिया इसको नाम है चैन्दी किस स्कूल में यह आरकन्या इंटर्काल है और हमको राद में धंकी वाला पॉल भी आया बच्चिस तारीक को राद में आया वही इंडों बज़ेंगे होना आया कि तुमको सब को जो है हम मार देंगे आठो लोगों को और नाले के किनारे रहते हो यह वह हम पूरे डिटेल जानते हैं और करते हैं तो अबना कागल ले जाना फाइल वाल यही सब काम है मारा तो हम ने का डूटी कर रहे हैं वहां से हम जन्दी छूटी ले आएंगे जारा बज़े अपना सामान डो लिया जाएगा पुराने घरा जाएंगे वहरां को यह थोडी ना मालूम होगा कि धंकी वाले मादर्चोथ तु यही नजारा भूटेगा यह वह है गाली दिया तो हमने का भाई मैंने तुम्हारा क्या भी गाड़ा हमको बताओ तो तो उसने कुछ नहीं हमको बताया पून काड़ दिया उसके बाद पुलिस वाले के पास गये और पूलिस वालों ने मिलाया तो उसने बताने लगा कि वहां में कर गई तहां बताया राजिस्तान कहुंच रही है फिर उसके बाद इसने जो है फोन काड़ दिया राजिस्तान के बाद और उसके बाद जो है वह सुबा फूल किया हम से कह रहा है थी हम